तो पर कैसे लड़ेंगे हम यह तो आप खतरा बता रहे है ना तो मुझे बता यह लड़ेंगे कैसे बार बार का जाता है जंसंख्या नहीं अंतरण मैं इसके मैं तो solution की बात कर रहा हूं क्योंकि इसमें यह लिखा गया है मैं पढ़ रहा हूं यह page number 2 पे लिखा गया है इसमे अगर 10 परसन मुसल्मान में मारे साथ आ गए तो डर पोक बहुत संक्या हिंदूओं को हम घुटने पर ले आएंगे यह तो planning है सर इनको तो majority की ज़रूरती नहीं है लोक तंत्रों में वास्विक शक्ति जनता के हाथ में होती है जो मैंने पहले कहा अगर पूरा देश और प इसी कहता मैं तेलगूम भाचर दूँगा कभी बदरुदीन अजमल कहते मैं असमिया में भाचर दूँगा मैं यह नहीं कह रहा हूं कि कभी केरल के किसी मुस्लिम को देखा कि वो कायम अलियालम में भाचर दूँगा वहां वो एक बिंदू पर है और हमारे अंदर उस अब मैं इसी पर आ रहा हूं एक बार मैं डिबेट में था तो एक बड़े मुस्लिम नेता साथ में थे और एज यूजवल एंकर ने कहा कि चुनाव से पहले कि बाद इतने प्रतिशत मुस्लिम हैं और फिर इतने प्रतिशत ब्रामर्ण शत्री यादावजाट फलाना धिमा काईए वो तो मैंने का जी इनको भी तो गिनाईए कि कितने सेयद कितने शेक कितने पठान कितने गदी कितने गोसी कितने अंसारी कितने तो तुर्क कितने बहना यह सब भी तो बताईए और इतना नहीं मज़े की बात देखिए उनके हाँ आप यह मतलब इस बात पर एक वि आप defined मज़िते हैं, defined कबरिस्तान हैं, हमारे ऐसा कुछ नहीं है, फिर भी हमारे दिमाखों में भर दिया जाता है, कि सब हमारे यहां देखे कितना जातिगत विवेद है, और उनक्या और मज़े की बात, फिर convert होने के बाद भी सब लोग उसी जातिगत वेद के आधार प्यार आक्षन भी चाते हैं, और बहुत से लोग पा भी रहें, मतलब कितनी मज़ेदार बात यह है, कि एक तरफ वो कहते हैं, कि जाती भेद के कारण convert हुए, और फिर उतनी जाती मेंटेन रखते हुए आरक्षन भी पाने का दावा करते हैं, हम इस शडियंत्र को जब तक नहीं स जन संख्या नियंत्रन कानून कोई जनता थोड़ी ना लाएगी। चेंज किया गया है, तब जब व्यक्ति के खिलाफ हम सबूत इखटा कर लेंगे, तो अब उसके बाद जिसको हम न्यायले में साबित कर सकें, तो अब वो किसी भी संगठन में चला जाए, वो संगठन के आर में बच नहीं सकता, वो प्रक्रिया अपने इस्तान पे चल रही अब जहां तक जन संक्या नियंतरण की बात है, उस बारे में भी विचार चल रहा है, परन्तो हम यह भी कहना चाहेंगे, कि जितनी जागरुकता सरकार में रहेगी, उतनी जागरुकता जनता में रहेगी, उतनी जागरुकता सरकार में भी दिखेगी, क्योंकि जनता ने सरक मुश्लिम राष्ट चलिए तो मैं आप से बताता हूँ एक उधारन बताईएगा जहां पर कि मदर्सों को सरकारी खजाने से साहिता दी जाती हो दुनिया में एक सेकुलर राष्ट बताईएगा मौलवियों को सैलरी दी जाती हो वक बोल्ड हो प्रोविजन्स ओफ शरीया कॉ पार्ट हो और इसके बाद इतना ही नहीं यदि किसी भी प्रकार से सर्वोच चिन्याले शरीया के अगेंस में आ जाए तो सर्वोच चिन्याले को ओवर रूल कर दिया जाता हो हज पे सबसीड़ी दी जाती हो ट्रिपिल तलाक हो हलाला हो महरम हो महरम पता है आपको क्या होत नहीं ऐसा था कि उस मानिता के अनुसार यदि कोई महिला अकेले जाना चाहे हज तो वो नहीं जा सकती चार महिलाएं भी नहीं जा सकती हैं बेहने नहीं जा सकती हैं दिवरानी जठानी नहीं जा सकती हैं पुरुश होना जरूरी है उसको महरम महरम कहते थे हमने वो खतम कि ये सारी की सारी चीजें किस सेकुलर देश में थी मैं अपने विरोधियों से पूछना चाहता हूँ ये प्रावधान सिर्फ मुस्लिम देश में थे सम्विधान प्रदत थे इसलिए हमने कहा कि 2014 से पहले ये देश आंसिक मुश्लिम रास्तप अब हम इसे ट्रू सेकुलर राष्ट बना रहा हैं हम तो ट्रू सेकुलर राष्ट की बात करें अब आंशिक हंदु राष्ट की अब एक बात कहते हैं तो है। क्रिश्यनिटी में तलाग का प्रावधान तो है। हिंदु धर में तलाग का कोई प्रावधान नहीं है। की व्यवस्था जोड़िये और उपर कहते हैं की तलाग की व्यवस्था में सिर्फ यह कह दो कि तलाक इस जंग से होना चाहिए तो वह कहते हैं कि हिंदु राश्थ अर्भई तलाक की परंप्रा हिंदु परंपरा नहीं है तो असलियत तो यह हम ने इसलामी को क्रिश्यन परंपरा को एक्सेट किया है और हम पर उल्ठारोब लगा रहे हैं यह कितनी इल्लॉजिकल बाद और कुई सवाल हाँ नमस्कार सुदान्शु जी मेरा नाम रवी बदोरिया है और मेरा दो छोड़े प्रशन है आप से एक तो बगवाइंद जैसा कारेकरम का नाम भी है हिंदू उन्हें के नाते मेरा एक प्रशन है कि यह देश हिंदूराश्टर कब बनेगा जब बटवारे के समय एक इसलामिक अलग से दिया गया था और उसके दो हो चुके है तो हमारा देश हिंदूराश्टर कब बनेगा जैसे यह प्रशन पूचा जाएगा तो लटकाने बटकाने अटकाने वाला एको सिस्टम आपको महंगाई इंफलेशन इस पे बोलता रहेगा उससे मुझे को मतलब नहीं दू सेकुलर वाला जो आपका है जो हिंदू धर्म के अनुसार है वो पूरा हो सकता यह दो प्रशन है मेरे आप से चोलेगे पहले तो आप में बड़ी अच्छी बात कही कि इंफलेशन और महंगाई तो यहां पे मैं एक बात ऑन दे लाइटर नोट कहना चाहूंगा आप सबने सुनाओगा सतर और अशी के दशक में भारत की एकनॉमिक ग्रोफ रेट दो परसेंट थी और यह बाकाइदा फ्रेज दुनिया में यूज़ किया जाता था दिस इस हिंदू ग्रोफ रेट भारत की ग्रोफ रेट कभी दो सबा दो परसेंट से उपर नहीं जाएगी चूंकि या हिंदू रेट ऑफ ग्रोफ है ठीक और महेंगाई कित्ती होती थी दहाई यंग से उपर महेंगाई होना सामान नवाद थी आप इसे बहुत से लोगों को ना ध्यान हो तो एक जमाने में 23 परसेंट 24 परसेंट रेट ऑफ इंफलेशन रहा है 1974-1975 में जब वो फेमस वाला गाना आया था कि पौडर वाले दूद की मलाई मार गई और राशन वाली लाइन की लंबाई मार गई और बाकी जो बचा था वो महेंगाई मार गई अगर आपको याद हो अब चांस की बात देखिए जब से उनके हिसाब से हिंदुवादी सरकार आई तो रेट ऑफ ग्रोथ रेट ऑफ इंफलेशन से डबल चल दा है अटेल जी के जमाने में हमने साड़े 5-6 परसेंट की रेट ऑफ ग्रोथ चोड़ी थी मोदी जी के जमाने में साड़े 8 परसेंट तकी गई अभी भी जो एस्टिमेट है आई एमेफ और वर्ल्ड बैंक का वो साड़े 9 परसेंट का बता रहा है तो भाईया जो आप कहते थे अर्थ व्यवस्था महंगाई तो अपने जमाने में बतातो दो कि कितनी अर्थ व्यवस्था और महंगाई थी और हमारे जमाने में कितनी है आपको एक और बात बताएं, इस पे भी थोड़ा कह रहे हैं, लोग कहते हैं ना, पचास साल की सबसे बुरी मेहँगाई, पैटालीस साल की सबसे बुरी अर्फवेश था, यह बताएं, 1991 में तो सुना गिर्वी रखा गया था, हमारा बैलनस अप पे में, फॉरें एक बिलियन आज 600 बिलियन से उपर है, उससे बुरी इस्थिती है, रेट अफ इंपलेशन 14%, 13%, यह 991 की बात कह रहा हूं, कुछ भी बात जो आपने का लटकाने भटकाने वाला काम ऐसा जूटा दुश परचार खड़ा करने का प्रयास किया जाता है, इन सारी बातों को लेकर, इसलिए क्योंकि हम committed हैं, प्रधान मंतरी जी का कहना हम विकास के तरफ पूरी तरीके से आगे बढ़ रहे हैं, सबको शिक्षा, सबको स्वास्त सुविदा और उसके साथ साथ राष्टवाद का विचार भी, क्योंकि हम सुरक्षा में भी किसी प्रकार की कोई समझाता नहीं करना च कुछना चाहते हैं कि जो लोग हम पर सामर्दाइकता का आरोप लगाते हैं, डॉक्टर एपीजी अबुल कलाम के नमाजे जनाजा में कितने सेकुलर नेता गये थे, बुरहन वानी के में खूब गये, याकूम मेनन के में खूब गये, अफजल गुरूप और आंसु खूब बहाए, आतंगवात के आरोपियों घर पे खूब गये, बता तो दो कौन कितने गये, तब समझ में आता है, अब भारत की सेना के पहले गैलिंट्री अवार्ड बिगेडिर मुहमद उस्मान थे, कितने लोग गये उनके घर पे, गाजीपूर में, मुक्तारन सारी के घर पे अब आनी जाएंगे, आजमगड़ में, वीर अब्दुल हमीद गाजीपूर के थे, कितने लोग गये उनके घर पे, उनके बलिदान की पचासवी वर्ष गाठ हुई 2015 में, उस्ताद बिस्मिल्ला खाने पहली शैनाई वजाई थी, कितने लोग गये उनके घर पे, वारणसी में, नहीं गये, क्यों? क्योंकि आपको, जो इन्होंने बात बोली, आपको तो वो एजंडा है जो गजवाय हिंद को सेट अप करें, उसके साथ रहना है, यानि अपराधी और आतंकवाधी प्रवित्ति के मुस्लिमों को बढ़ावा देना है, राष्टवाधी प्रवित्त में, मेरी मेड है, अराम से हम लोगों की तरह वो आती है, हमने हिंदू होके उसको घर में बच्चा अपना संभाला, अब पडोस के फ्लैट की, जो कॉन्मेंट एजुकेटिड है, मैडम, वो हिजाब पहनने लगी, तो नजमा भी हिजाब पहनने लगी, मैंने उस से पुछ कौन फैला रहा है, और इसके लिए हम लोगों को क्या करना है, और कोई स्वाल, पीछे पीछे देजी, सर नमस्कार, मेरा नाम संगीता तिवारी है, मेरा कोश्चान है, हिंदूस्तान में हिंदू कितना सुरक्षीत है, त्रिवेदी जी, अब एक मुए, फिरा आगे बढ़ सही, गलत, वो विशे अलग है, वो उसकी मानिता है, वो अपनी मानिता पे द्रड़ है, हमारे जो यंग बच्चे-बच्चियां हैं, उनके बारे में जैसे आपने काम तो धर्म को नहीं मानते, उनके साथ उसका उल्टा है, वो वेस्टर्न ड्रेसेस के उपर आग्रहपूर हुआ अड़कर, दूसरे को एकदम डिफीटेस माइनसेट में, ये डिफीटेस माइनसेट है, उधारन के लिए देखिए, कोई वेक्ति अगर अपना पहनावा पहनता है, इमानदारी के साथ, यदि मैं उधारन देना चाहता हूँ, सिक हैं पगड़ी पहनते हैं, और दाड पहनना चोड़ी बैकवर्ड है, बैकवर्ड नहीं है, ये डिफीटेस माइनसेट है, इस बात को समझेए, और उलेखनी ये बात ये है, कि हमारी जो जो चीजे थी, इसके लिए हमारा मजाग उड़ाया गया था, क्रमशाह सब साइंटिफिक होती ही आ रही है, पूजा में स सबसे आदा ऑक्सीजन निकालने वाला एक मातर पेड़ जो है, वो पीपल है, इसके बाद यूजा होता है, तुलसी सबसे आदा एंटी वो अपनी जो इमिनिटी बढ़ाने वाली है, ये बात अप्रूव हो क्या रही है, मतलब हमारा जो कुछ है, सामने दिख रहा है, वन वन साइंस उसको प्रूव करती चली आ रही है, गाय सबसे पूजमानी आती है, काउ मिल्क में एटू होता है, वो वैंस के मिल्क से ज़्यादा बहता है, सारी चीजे इस पस्ट होके आती चली आएंगे